तो गुड इवनिंग एवरीवन, चलो जी आ जाओ, लेट्स रिवाइज। जो भी कल अपन ने फंक्शन ऑफ आरबीआई पढ़ा वो फटाफट फटाफट से रिवाइज करते हैं। पहला फंक्शन आरबीआई का, RBI reserve bank of India, खूब सारा पैसा है, कर, पैसा इशू करेगी मार्केट में, करेंसी नोट इशू करेगी boss, done, currency note issue करती है। बैंकों की बैंक है और गवर्नमेंट की भी बैंक है, वो बैंकों की बैंक है, बैंकों के नीचे बैंकों की बैंक है और गवर्नमेंट की भी बैंक है। क्लियर, दो पॉइंट्स हो गए। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का कस्टडियन है, वो कस्टडी रखती है foreign exchange reserve. Controller of credit है, क्रेडिट को कंट्रोल करती है, ठीक है। यहाँ पे आपके कुछ पॉइंट्स आए थे जैसे कि क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव, ये आज मैं आपको बता दूंगी। फिर उसके बाद में collection and publication of data, compile करती है सब जगह से डेटा, जितने भी बैंकिंग रिलेटेड डेटा है, जितने भी फाइनेंस रिलेटेड डेटा है, जितने भी इंश्योरेंस रिलेटेड जो भी कुछ है, ठीक है, बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन रिलेटेड जो भी डेटा है वो कंपाइल करती है और पब्लिश करती है कोई भी उनके न्यूज़पेपर्स या मैगजीन्स में, ठीक है। Promotional and developmental functions, obviously agriculture sector develop करने के लिए पैसा रेस करती है वो। उसके बाद में आ, कौन सा था अपना इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए पैसा देती है। उसके बाद में अदर फंक्शन, तो देर वर एट फंक्शन, सिर्फ आठ ही फंक्शन है। एंड फटाफट से अब आप मेरे साथ साथ बोलोगे। आरबीआई के फंक्शन पढ़ रहे हैं, इशू ऑफ करेंसी नोट्स, बैंकों की बैंक, गवर्नमेंट की bank, custodian of foreign exchange reserve, फिर क्या है आपका compilation and publication of data, उसके बाद में कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट, उसके बाद में क्या बोलोगे promotional and developmental function, particular particular area को भी प्रमोट करती है और डेवलप करती है। जैसे गांव में बैंकें नहीं है, डेवलप कर दिया बैंक। गांव में एग्रीकल्चर के लिए पैसा नहीं है, उनको पैसा दे दिया। गांव में इंडस्ट्रीज नहीं है, उनको इंडस्ट्रीज सेटअप करके दे दिया और उसके लिए पैसा दिया, and such other function. Done everyone, this eight point clear? ये एट पॉइंट्स लर्न हुए आपको मेरे साथ साथ, बोलो फटाफट से, पक्का, ठीक है। अब आ जाओ इसके अंदर के कंटेंट की तरफ। इश्यू ऑफ करेंसी नोट में क्या बोलोगे? सारे नोट्स इश्यू करती है except for except all your one rupee note and all coins, ठीक है, except one rupee note and coins, वो सारे नोट्स वगैरह इश्यू करती है। ये क्यों इश्यू नहीं करती? क्योंकि this is signed by your finance secretary, ठीक है, गवर्नमेंट का वहां पे सिग्नेचर चाहिए। ओके, नाउ अगर अगर उनको कुछ पैसा इशू करना है, करेंसी नोट इशू करना है, तो उनको मिनिमम रिजर्व सिस्टम 1957 के हिसाब से 200 करोड़ रुपए उनको रिजर्व रखना पड़ेगा। 200 करोड़ में से भी 115 करोड़ का सोना चाहिए, गोल्ड चाहिए, गोल्ड सोना, एंड 85 करोड़ का आपके क्या चाहिए, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज चाहिए and foreign security, foreign currencies चाहिए, ठीक है। फिर बैंकर्स गवर्नमेंट, बैंकों की गवर्नमेंट की बैंक है, यहाँ पे क्या लिखोगे आप? गवर्नमेंट की बैंक में यहाँ पे क्या लिखोगे कि भाई वो बैंकर है, वो एजेंट है, वो एडवाइजर है।
आरबीआई क्या करती है? बैंक्स के बिहाफ में पैसा एक्सेप्ट करती है, गवर्नमेंट के बिहाफ में सॉरी पैसा लेती है, गवर्नमेंट के बिहाफ में पैसा देती है, उसको मैनेज करती है पब्लिक से। अगर उन्होंने डेट लिया है तो पब्लिक से पैसा लिया है तो वो भी मैनेज करेगी कहाँ यूज़ करना कहाँ नहीं करना, एंड एडवाइस करेगी गवर्नमेंट को। क्लियर दिस पार्ट? बैंकों की बैंक है, यहाँ पे क्या बोलोगे आप? बैंकों की बैंक है, यहाँ पे क्या बोलूँ मैं? वेरी सिंपल कि भाई स्टैट्यूटरी कंट्रोल होता है उसका on working of commercial bank. किसका? आरबीआई कमर्शियल बैंक की वर्किंग पे अच्छा खासा स्टैट्यूटरी कंट्रोल करती है। स्टैट्यूटरी कंट्रोल मतलब as per RBI reserve, sorry RBI मैं बोल रही हूँ, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के हिसाब से वो स्टैट्यूटरी कंट्रोल करती है। Now it is mandatory for all schedule bank, सारे शेड्यूल बैंक के लिए गाइस मैंडेटरी है कि वो मिनिमम कैश रिजर्व रखे आरबीआई के पास में अगेंस्ट अपने deposits, and your deposits can be demand and time. Demand में बोलोगे सेविंग एंड करंट, और यहाँ पे बोलोगे एफडी एंड आरडी। डन। फिर बाद में आप क्या बोलोगे कि भाई कैश रिजर्व सिस्टम रखना पड़ता है, सॉरी कस्टडियन है वो फॉरेन रिजर्व का। यहाँ पे क्या बोलोगे कस्टडियन ऑफ फॉरेन रिजर्व में? फॉरेन रिजर्व कस्टडी रखते हैं, मतलब क्या? मतलब यहाँ पे हम लोग buying and selling, buying and selling of currencies of all members of IMF, first point. Official exchange rate maintain करता है, स्टेबिलिटी मेंटेन करता है रुपी के वैल्यू की, ये सारी चीजें मेंटेन करता है। कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट में क्या बोलोगे आप यहाँ पे? आरबीआई इन्फ्लुएंस करता है कितना वॉल्यूम ऑफ क्रेडिट क्रिएट करेगी। आरबीआई इन्फ्लुएंस कर रहा है कि ये जो छोटी बैंक है, कमर्शियल बैंक है, कितना वॉल्यूम ऑफ क्रेडिट क्रिएट करने वाली है, कितना मार्केट में पैसा देने वाली है। समझ में आ रहा है? It monitors purpose and use of credit, मतलब कि इन्होंने अगर क्रेडिट दिया है तो किस पर्पस के लिए दिया है? हाँ, खेती के लिए दिया दिया चलेगा, इंडस्ट्रीज के लिए दिया चलेगा, बिजनेस के लिए दिया चलेगा, लेकिन पर्सनल लोन नहीं चलेगा, ऐसा कुछ, ठीक है। Now RBI controls by way of quantitative method and qualitative method. ये मैं अभी आपको बताती हूँ, थोड़ा सा मुझे टाइम दो, एक बार पहले पूरा रिवाइज कर लेते हैं फिर बताती हूँ। Quantitative method and qualitative method, ठीक है जी। Now collection of collection and publication of data, यहाँ पे क्या बोलोगे? आरबीआई कलेक्ट करती है, कंपाइल करती है, लास्ट में पब्लिश करती है स्टैटिस्टिकल डेटा किसके? बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के। प्रमोशनल एंड डेवलपमेंटल फंक्शन में क्या बोलोगे? बैंकिंग फैसिलिटीज को एक्सटेंड करते हैं हम रूरल, गांव गांव में and semi urban areas. Urban नहीं, अर्बन मतलब मुंबई, पुणे, दिल्ली, कोलकाता, ये नहीं, semi urban and rural areas, ठीक है जी। सिक्योरिटी देते हैं हम डिपॉजिटर्स को एंड स्पेशलाइज इंस्टीट्यूशंस फ्रेम किया है हमने जो एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रमोट करती है, जो इंडस्ट्रियल सेक्टर को प्रमोट करती है। देन एंड अदर फंक्शन जैसे कि हम लोग सेटलिंग अकाउंट, अकाउंट सेटल करते हैं दो बैंकों के बीच में। लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट है, जब वो बैंक का दिवाला निकल जाता है तो आरबीआई बैठा है। जब आप आपने मान लो कुछ गलती कर दी तो तुम्हारे अब्बा जी बैठे रहते हैं, पप्पा बैठे रहते हैं, दादाजी बैठे रहते हैं घर के, वही काम है, ठीक है।
डन एवरीवन, हल्का सा अपने फटाफट से अपन ने शॉर्ट में रिवाइज किया, बोलो ये समझा? यप, करेंसी नोट में क्या बोलोगे यार कि एक रुपये का नोट को छोड़ के सब वो इशू करते हैं। चलो आ जाओ एक बार, ये तो अपन ने यहाँ से किया, इधर आओ, यहाँ पे भी ये पिक्चर पूरी माइंड में जानी चाहिए, पता है क्या? ये लो, सारे करेंसीज इशू करते हैं एक्सेप्ट सिर्फ रेड कलर देखोगे, सिर्फ वन रुपी नोट्स और कॉइन नहीं करते हम। मिनिमम रिजर्व सिस्टम 1957 के तहत कुछ मिनिमम गोल्ड और फॉरेन करेंसीज हमें रखना होता है। 200 करोड़ ऑन एन एवरेज, मतलब एक्सचेंज 200 करोड़ अगर अपन रख रहे हैं तो उसमें से 115 करोड़ का गोल्ड चाहिए, बाकी का अपन को फॉरेन करेंसीज या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज चाहिए, ठीक है जी। फिर बैंकर टू द गवर्नमेंट में बोलोगे कि वो बैंकर है, एडवाइजर है, एजेंट है गवर्नमेंट का, बैंक के बिहाफ में वो पैसा लेता है, पैसा देता है, पब्लिक डेट को मैनेज करता है, पब्लिक डेट को मैनेज करता है, वो सर्कल याद आ रहा है आपकी मैम ने ऐसे करवाया था, एंड वो एडवाइस करता है किसको, गवर्नमेंट को। बैंकर का बैंक है, इसको क्या बोलोगे, ऐसे ही लर्न करोगे, जोर जोर से बोल के ही लर्न करना। मैं आपको लर्न करके ही दिखा देती हूँ कई बार, तो मुझे आपके आंसर लिटरली पूरे लर्न हो जाते हैं यार। चलाओ, बैंकों की बैंक है, बैंकों की बैंक है तो क्या बोलोगे यहाँ पे आप, बोलो मुझे। स्टैट्यूटरी कंट्रोल है यहाँ पे किसका, over the working of commercial bank, ठीक है, वो ऊपर से कंट्रोल करेगा ये कॉमर्शियल बैंक कैसे काम करती है। उसके बाद में आप mandatory minimum cash reserve maintain करना है आपको compulsory with RBI against your deposits, which can be your, uh, demand deposit, time deposit, demand deposit again to time deposit again to. Custodian of foreign exchange reserve, यहाँ पे क्या बोलोगे, buying and selling of, uh, foreign currencies, ठीक है, of all members of IMF, first point. उसके बाद में ऑफिशियल एक्सचेंज रेट मेंटेन करते हैं, स्टेबिलिटी करते हैं, कंट्रोल ऑफ क्रेडिट, यहाँ पे क्वांटिटेटिव मेथड, क्वालिटेटिव मेथड बोलेंगे, पब्लिकेशन ऑफ डेटा, ये सब हम लोग पब्लिश करेंगे, कंपाइल करेंगे, पब्लिश करेंगे, किसका क्या statistical information. Promotional and developmental, यहाँ पे बोलेंगे बैंकिंग सर्विसेज को एक्सटेंड करना, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस या स्पेशलाइज इंस्टीट्यूशन को ऑर्गेनाइज करना, डेवलप करना ताकि वो एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल सेक्टर को क्रेडिट दे, एंड सिक्योरिटी डिपॉजिटर्स को यहाँ पे सेटल करेंगे account and as well as your last resort, ताकि हम लोग liquidity प्रोवाइड करते हैं बैंक को in the case of your financial difficulty. Done everyone, done, clear? चलो जी आ जाओ, अब बात करते हैं अपन इसकी डिटेल में थोड़ा सा। ये मैंने बोला था कि मुझे इसको करवाने के लिए मुझे थोड़ा सा तुम्हारा लेक्चर चाहिए। बैंक रेट क्या होता है guys, please write it down everyone, ठीक है। अब आपको ये लिख कर लेना है। What do you mean by this bank rate?
बैंक रेट क्या होता है, आरबीआई क्या करता है पता है आपको? आरबीआई क्या करता है, जो भी इसकी कमर्शियल बैंक है, ठीक है, अगर ये बैंक आती है आरबीआई के पास में कि सर मुझे कुछ पैसा उधार दो ना, सिर्फ समझ के लो, रट्टा नहीं मारना, एग्जाम में कोई नहीं पूछेगा, ठीक है, आपको तो कोई भी नहीं पूछेगा, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लेवल का भी नहीं है बैंक रेट आरबीआई क्या, बट समझ में तो आना चाहिए, रट्टा कैसे मारे, समझे कैसे, लर्न एटलीस्ट कुछ तो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए लर्न करने से पहले, इसलिए आपको बता के दे रही हूँ। आरबीआई क्या करता है, जैसे ये जो बैंक्स है, ठीक है, कमर्शियल बैंक है, शेड्यूल बैंक है, कोई भी डोमेस्टिक बैंक है अपने इंडिया की, उसको अगर लोन चाहिए, उसको अगर पैसा चाहिए तो सीधा जाता है ऊपर। अब अपने दादाजी बोलते हैं ऐसे फोकट में नहीं दूंगा, इतना इतना मेरे को ब्याज लगेगा, तो ये भी वैसी लेते हैं, हाँ, लेते हैं, बड़े लोग लेते हैं। उनको ये बताना होता है, हमें ये सिखाना होता है कि कोई भी चीज़ें फोकट की नहीं है। यस और नो? अगर आपने देखा होगा कोई घर में कोई ट्रांजैक्शन हो रहा होगा ऐसा, तो सच में अपने जो दादाजी लोग हैं ना, अगर मान लो अपने डैडी ने कभी कुछ मांगा, ठीक है, बिजनेस के लिए कुछ पैसा मांगा, लोन मांगा, तो ये सच में जो हमारे अब्बा जी हैं ना, वो सच में लोन लेते हैं, मतलब इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, करते हैं। मैंने तो देखा है, आपने देखा है नहीं देखा है पता नहीं, देखा है एवरीवन। बिजनेस वगैरह के लिए कभी कुछ सेटअप करना है, बिजनेस सेटअप करके देना है, या फिर कुछ you know घर लेना है, कुछ करना है, तो वो लोग जो फंडिंग देते हैं ना, वो फोकट में नहीं देते हैं, ठीक है, बहुत सुना के या फिर इंटरेस्ट दे के देते हैं। तो ये हो जाता है बैंक रेट, मतलब जब भी ये बैंक को बोरो करना होता है तो वो इंटरेस्ट चार्ज करता है। कौन? ये इंटरेस्ट चार्ज करेंगे, ये पैसा लेंगे और ये इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। क्लियर? बैंक रेट समझ में आया? बहुत शॉर्ट में बता रही हूँ, लिख कर ले लो कहीं पे चाहिए तो लिख के ले लो, ठीक है। कभी भी डोमेस्टिक बैंक अगर जाती है आरबीआई के पास में बोरो करने के लिए, तो ये वाली जो बैंक है हमसे इंटरेस्ट चार्ज करती है। डन। फिर बात आती है ओपन मार्केट ऑपरेशंस क्या होते हैं। गाइज यहाँ पे ओपन मार्केट ऑपरेशन में क्या होगा पता है क्या? जो सेंट्रल बैंक बैठी है तुम्हारी आरबीआई, आरबीआई को सेंट्रल बैंक भी बोलते हैं, ठीक है जी। तो ये जो सेंट्रल बैंक है ना तुम्हारी, कई बार गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज करती है या सेल करती है। गवर्नमेंट के जो शेयर्स है कौन परचेज कर रहा है, सेल कर रहा है? आरबीआई, गवर्नमेंट खुद अपने शेयर को परचेज कर रही है, सेल कर रही है। आप एक चीज़ नोटिस करना, या फिर ये एक काम करो ना यार, ये चीज़ें लिख कर ले लो कहीं पे, यहीं पे लिखवा दूँ क्या, यहाँ लिखवा दूँ क्या, भूल जाओगे कोई मतलब नहीं है, फिर ऐसा हो जाएगा कि पढ़ाया नहीं पढ़ाया एक बात हो गई। बैंक रेट में क्या हो रहा है, आरबीआई क्या करती है, इंटरेस्ट चार्ज करती है और इसको बोरोड फंड्स देती है, जो भी उन्होंने लोन लिया है, बोरोड फंड बोल दो या लोन लिया है, किसने, जितनी भी डोमेस्टिक बैंक है सब के सब। ये हो गया तुम्हारा bank rate. Open market operations क्या होता है, ये लिख लो, यहाँ पे लिखवा रही हूँ। ओपन मार्केट, गाइस प्लीज लिखना, ये नोट्स में नहीं है, ठीक है जी। ओपन मार्केट ऑपरेशंस क्या होता है डियर?
आरबीआई परचेज करती है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या फिर वो सेल करती है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। ठीक है, टी मत लिखो तो सिक्योरिटीज हो जाएगा ये। डन। अब बात आती है कब परचेस करती है, कब सेल करती है। तो अब थोड़ा सा ध्यान रखना, at the time of recession, recession मतलब, और at the time of inflation. अब ये तो दो टॉपिक मैंने आपको बहुत बेहतरीन तरह से चैप्टर नंबर वन में अच्छा खासा एक्सप्लेन किया था। Please tell me guys, yes बोलो। अच्छा, ये परचेज सेल किससे हो रहा है डियर? ये बैंक से हो रहा है। किससे हो रहा है? बैंकों से हो रहा है। हाँ, अब मुझे थोड़ा सा इसका, इसके पीछे का लॉजिक बताना कि क्यों ऐसा कर रही है। अभी खुद सोचो यार, रिसेशन है, इनके पास में ये बेचारी जो बैंक है, छोटी छोटी बैंक है, इनके पास में पैसा नहीं है, तो हम इनसे परचेस कर लेंगे सिक्योरिटी तो इनको पैसा दे देंगे, सिंपल। और जब इन्फ्लेशन है, बहुत महंगाई बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग बेच रहे हैं, हम बेच रहे हैं और हम पैसा ले रहे हैं मार्केट से। समझ में आ रहा है गाइस? अगर रिसेशन समझ गया तो इन्फ्लेशन भी समझ जाएगा, कंफ्यूजन का सवाल नहीं है, बहुत ज़्यादा इसको फोकस नहीं करना है, रट्टा नहीं मारना है, ठीक है, क्लियर एवरीवन? एक समझा तो दूसरा अपने आप समझ जाएगा। पहला क्या है कि आरबीआई रिसेशन के टाइम पे जब मार्केट में पैसा नहीं है, ठीक है, रिसेशन चल रहा है, डाउनफॉल चल रहा है, पूरी इकोनॉमी रुक सी गई है, तो मार्केट में पैसा चाहिए, तो हम लोग क्या करते हैं, हम परचेस करते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी और इनको पैसा दे देते हैं। इसका उल्टा इधर, डन। चलो जी, अब आ जाओ, सीआरआर क्या होता है? ये तो मैंने आपको बताया था कि कैश रिजर्व रेशियो, ये आपने अभी अभी भी पढ़ा है कि कैश रिजर्व रेशियो हर एक बैंक को, हर एक कमर्शियल बैंक को मेंटेन करना होता है विथ आरबीआई। हर एक बैंक को, कमर्शियल बैंक को मेंटेन करना होता है विथ आरबीआई, ठीक है, ओके। एसएलआर क्या होता है ये बताना फिर, एसएलआर क्या होता है बोलो जी। Yes, waiting for your comments, बोलो।
नहीं पता, नहीं पता डियर। अरे सिंपल है ना, आप सीआरआर के केस में ऐसा लिख दो। सीआरआर क्या होता है पता है क्या? हर एक बैंक कुछ परसेंटेज ना अमाउंट कैश में आरबीआई के पास में रिजर्व, कैश रिजर्व रेशियो नाम से मालूम पड़ रहा है, कैश में रिजर्व रखती है, कैश परसेंटेज ऑफ कैश जो आप आरबीआई के पास में मेंटेन करते हो विथ आरबीआई, ऐसे लिख रहे हो, ये मेरा विथ है, विथ आरबीआई। अब ओके, एसएलआर क्या होता है? स्टैट्यूटरी liquidity रेशियो, नाम से मालूम पड़ रहा है liquidity है वो। Liquidity मतलब कुछ लिक्विड पैसा हम मेंटेन करते हैं, यहाँ पे लिक्विड मेंटेन करते हैं, मतलब लिक्विड मेंटेन करना मतलब ये बैंक है, बैंक के पास में जितना भी डिपॉजिट्स आया है, जितना भी डिमांड एंड टाइम डिपॉजिट्स आया है, उसका कुछ पैसा हम लोग लिक्विड फॉर्म में, लिक्विड असेट्स के फॉर्म में मेंटेन करते हैं। मतलब गाइस लिक्विड असेट्स मतलब it's as good as your near money, cash money. समझ में आ रहा है? बैंक तुरंत इसको, आरबीआई तुरंत ये पैसे को सेल ऑफ करके पैसा ले लेगी। यस और नो? लिक्विड में बताया था मैंने आपको, यस और नो? लिक्विड असेट बताया था अपन ने, किया है लास्ट लेक्चर में, लिक्विड असेट्स क्या होता है, ठीक है। तो आरबीआई तुरंत ये लिक्विड, देखो कमर्शियल बैंक कुछ लिक्विड असेट आरबीआई के पास में मेंटेन करती है। कैश रिजर्व रेशियो क्या हो गया? कमर्शियल बैंक या जो भी बैंक्स है वो कुछ हिस्सा कैश इनके पास में रिजर्व रखता है। लिक्विड में liquid asset, statutory liquidity ratio में हम लोग लिक्विड असेट रखते हैं, यहाँ पे कैश रखते हैं, दैट्स इट। इतना ही समझो, मोर देन इनफ है, ठीक है। एटलीस्ट कोई पूछेगा तो आपको एटलीस्ट आना तो चाहिए होता क्या है, ठीक है जी। अच्छा, इसका फुल फॉर्म ध्यान रखना, एग्जाम में ये हो सकता है कि फुल फॉर्म आपको पूछ लें। ओके नाउ अब बात आती है फिक्स मार्जिन रिक्वायरमेंट क्या होता है। What do you mean by this fix margin requirement? अब एक बात समझना, बैंक जो है ना, आरबीआई जो है ना, कभी भी तुमको लोन देगी ना, तो तुमने जो अमाउंट सिक्योरिटी की जो अमाउंट रखी है ना, उसमें से कुछ specific margin, fix margin deduct करता है और बचा हुआ अमाउंट तुमको लोन देता है। ये हो जाता है तुम्हारा फिक्स मार्जिन रिक्वायरमेंट। मतलब उन्होंने कुछ फिक्स मार्जिन रखा है, भाई वो खुद भी तो कुछ तो कमाएगी, तुमने सिक्योरिटी दिया और तुम उनसे लोन मांग रहे हो, तो आरबीआई ऐसे लोन नहीं देता था, पूरा का पूरा लोन नहीं देता है। वो बोलता है जितना मान लो तुमने कितने की सिक्योरिटी रखी है, मान लो हज़ार करोड़ की सिक्योरिटी रखी है, ठीक है, हज़ार करोड़ में से उनका मान लो टेन परसेंट है, तो शायद हंड्रेड करोड़ अपन ने सिक्योरिटी रखी है, तो नौ हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए वो आपको क्या दे देगी, लोन दे देगी। समझ में आ रहा है कौन किसको लोन दे रहा है? आरबीआई कमर्शियल बैंक को लोन दे रही है, अपन को नहीं दे रही है, ठीक है जी। क्लियर दिस पार्ट? थोड़ा टेक्निकल है बट समझने की कोशिश करो, बहुत सिंपल है गाइस, प्लीज, ठीक है। Okay, now what do you mean by this term credit rationing? Credit rationing मतलब क्या होता है? थोड़ा सा गूगल करो, चलो करो गूगल करो अभी के अभी, क्या आता है वहां पे? क्रेडिट को रेशन करना मतलब क्या हो रहा है? क्रेडिट को बैलेंस करना मतलब क्रेडिट रेशनिंग मतलब बोलो ना, किया गूगल? एवरीवन गूगल किया क्या? नहीं किया, चलो ठीक है मैं बताती हूँ। ये ऐसा सिचुएशन है जहां पे एक्स्ट्रा फर्दर लोन देना पॉसिबल नहीं है, मन नहीं है कि प्रिवेलिंग इंटरेस्ट रेट पे और लोन दिया जाए, हाँ कम है इंटरेस्ट रेट बहुत कम है, हमें लोन नहीं देना है। तो ये ऐसी सिचुएशन है कि जहाँ पे आरबीआई क्रेडिट रेशनिंग करती है, बोलती है कि ये इंटरेस्ट पे मैं आपको लोन नहीं दूंगी। आरबीआई बोल रही है कमर्शियल बैंक को कि ये इंटरेस्ट पे हम आपको लोन नहीं देंगे। समझ में आ रहा है? क्लियर है एवरीवन? सिर्फ समझ के रखो। अच्छा, मॉरल सोशन क्या होता है? What do you mean by this term moral suasion? ये कुछ ऐसी सिचुएशन है, कुछ ऐसे टैक्टिक्स वो अप्लाई करती है जहां पे फोर्सफुली, क्या बोलोगे आप, जाने अनजाने में, चाहे आप चाह रहे हो या नहीं चाह रहे हो, आरबीआई ने जो पॉलिसीज ली है और कमर्शियल बैंक को जान, मतलब क्या बोलोगे आप, चाहे वो चाहे या ना चाहे, आप इसको भी ये पॉलिसीज को फॉलो करना पड़ेगा। मॉरल सोशन मतलब आ, सही तरीका नहीं है बट गलत भी नहीं है, फोर्सफुली फॉलो करवाती है वो आपसे। तो ये सारी कुछ टेक्निक लेती है। अब देखो थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, ये सारी टेक्निक सब एक बार थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है। क्या पढ़ रहे हो तुम? क्वांटिटेटिव मेथड पढ़ रहे हो, वॉल्यूम को कंट्रोल कर रही है यहाँ पे आरबीआई, वॉल्यूम कंट्रोल कर रही है। बैंक रेट, यहाँ पे इंटरेस्ट, ठीक है, आरबीआई क्या कर रही है, डोमेस्टिक बैंक से एक इंटरेस्ट चार्ज कर रही है जितना भी उन्होंने लोन लिया है। तो यहाँ पे क्या कर रही है वो, इंटरेस्ट चार्ज करके क्या हो रहा है, वॉल्यूम को कंट्रोल कर रही है। यस और no guys? Bank rate charge करके वॉल्यूम को कंट्रोल कर रही है या नहीं कर रही है, ये बोलो।
यस और नो? अरे मुझे एक बात बताओ ना, घर के हमारे अब्बा जी जो है, दादाजी जो हैं, वो अगर इंटरेस्ट चार्ज करेंगे तो हम, हाँ ठीक है एक काम करो, इतना मत दो इतना दे दो, ऐसे कोई तो एक सिचुएशन आएगी जिसमें हम बोलेंगे यस और नो, क्योंकि इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं यार, फोकट में पैसा नहीं मिल रहा है, समझ में आ रहा है? यस और नो? Yes exactly true. तो बैंक ये समझा एवरीवन, बैंक रेट से वॉल्यूम कंट्रोल हो रहा है everyone, guys do you convinced? Open market operation, open market operation में हम लोग गवर्नमेंट बॉन्ड्स या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, वॉल्यूम कंट्रोल कर रहे हैं, वॉल्यूम कंट्रोल कर रहे हैं। रिसेशन के टाइम पे, रिसेशन के टाइम पे उनके पास में पैसा देना है तो हमने क्या किया, हमने परचेज किया उनसे और हमने उनको पैसा दिया। बॉन्ड्स परचेज करोगे, शेयर्स परचेज करोगे तो उनको पैसा दोगे, डन। उसका जस्ट उल्टा इन्फ्लेशन का केस, ठीक है। फिर variable C R R and S L R, C R R and S L R, guys these are the ratios which we have to maintain with the bank. Directly कुछ पैसा कैश रेशियो में तो हो गया सी आर आर, कोई लिक्विड असेट में वो हो गया तुम्हारा एस एल आर। इससे वॉल्यूम कंट्रोल करती है, क्रेडिट कंट्रोल करती है, वॉल्यूम ऑफ क्रेडिट, कितना लोन मार्केट में जाना चाहिए ये क्रेडिट कंट्रोल करती है। आरबीआई ये सारी रेट चार्ज करती है आपके कॉमर्शियल बैंक को। एक हो गया बैंक रेट, एक हो गया ओपन मार्केट ऑपरेशन, एक हो गया तुम्हारा C R R and S L R. Commercial bank को ये सारी रेट्स चार्ज करती है। Clear everyone? अब बात आती है purpose and use of credit. अब थोड़ा सा ध्यान से देखना, क्या पर्पस है तेरा? एक काम कर, कितनी सिक्योरिटी दी है, हाँ इसका फिक्स मार्जिन मेरा इतना, इतने का ही लोन मिलेगा तुमको। Purpose and use for credit, credit rationing, moral suasion, कुछ ऐसी पॉलिसीज बनाना, कुछ ऐसे टैक्टिक्स बनाना, ठीक है। ये सारी क्या हो गई, ये देखो ना आपने लिखा भी है, situation in which lenders are unwilling to advance additional funds to borrowers at a prevailing. ये हो गया तुम्हारा क्रेडिट रेशनिंग हो गया कि जो जो भी रेट चल रहा है ना उसमें हम लोन नहीं देंगे, सॉरी सर जी ऑलरेडी दिया हुआ है अभी नहीं देंगे। क्या हो रहा है आप इसमें, पर्पस और यूज उनका कंट्रोल कर, समझ में आ रहा है, ऑलरेडी दिया हुआ है और नहीं देंगे, इस काम के लिए और नहीं देंगे, समझ में आ रही है बात, इस काम के लिए और नहीं देंगे, ये बात समझ में आ रहा है। ऑलरेडी लोन दिया है, इस इंटरेस्ट रेट पे और नहीं मिलेगा, मतलब क्या बोलने का मतलब है, तुमको ये काम पे हम लोन नहीं दे रहे। पर्पस एंड यूज को कंट्रोल किया। मॉरल सोशन, यहाँ पे तो सारी बैंक मिलके एक ही पॉलिसीज अपनाती है फोर्सफुली हम पे। डन, क्लियर है? थोड़ा बहुत भी समझा, वन परसेंट समझा, एटलीस्ट लर्न करने लायक समझ गया, यस और नो? यस, एडिशनल नहीं मिलेगा, करेक्ट बोला, ठीक है। So guys we had finish your RBI के फंक्शंस, ठीक है। अब आ जाओ तुम्हारे कॉमर्शियल बैंक्स। ओके चलो ठीक है, कॉमर्शियल बैंक कल स्टार्ट करते हैं अपन, आज इतना ही करते हैं, ठीक है।
यस, कल ही करते इसको शांति से, ठीक है। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, ठीक है जी। तो गाइस तब तक के लिए अलविदा। Yes, bye bye everyone, take care, खुदा हाफिज़, बाय बाय।